अगला टॉपिक है linear magnification by spherical mirrors. इसको Hindi में क्या कहा गया? रेखीय आवर्धन मिरर के लिए है, ध्यान रखिए, इसको बंद करो। मैग्निफिकेशन का मतलब क्या होता है? बढ़ा देना। आप किसी के सामने बहुत दिनों बाद पढ़े, आपने कहा बड़ी मोटी हो गई हो, नहीं ज़्यादातर लेडीज में बड़ी कहा जाता है, जेंट्स में कभी किसी को मोटा नहीं बोलते, बड़े मोटे हो गए, हो गए हो तो हो गए, हमसे क्या मतलब, कोई मतलब ही नहीं रहता है। तो बड़ी मोटी हो गई हो मतलब मैग्नीफाई हो गई हो, बंद करो यार, मैग्नीफाई हो गई हो तो मैग्नीफाई कौन सा Linear Magnification है। मोटा होना कौन सा मैग्नीफिकेशन है? ये लेटरल मैग्नीफिकेशन है, लेटरली, हाँ हमने लेटरल मैग्नीफिकेशन है। और किसी के हाइट बढ़ गई है, ठीक है, हाँ लड़का अगर हाइट लंबाई ढीले से है, जैसे ढीले से लगा झोलम बंद किए हुए <laughs> तो ढीले से मतलब क्या होता है? Linear Magnification हो रहा है। एक्चुअली में वो हाइट ढीले से नहीं है, angle, angle subtended by that person at your eye is increased, वो बढ़ गया है। अगर, अग-, भाई जैसे आप किसी ट्रेन से गुजर रहे हो और पुल के नीचे कोई बहुत लोग खड़े हो तो छोटे दिखाई पड़ते हैं ना, वो तो स्मॉल साइज में होते हैं, तो वो भी तो लंबे व्यक्ति हैं, लेकिन आपको दिखाई क्यों नहीं पड़ते वो? क्योंकि वो यानी कि जो, जो वर्टिकल हाइट ये होती है इसको हम कहते हैं Linear Magnification. वो जो मोटे होना वो होता है लेटरल मैग्नीफिकेशन, ठीक है, उसी के बारे में हमको बात करनी है। तो आप कैसे मानेंगे कि वही मैग्नीफाई हुआ है? तो हम इमेज की हाइट और ऑब्जेक्ट की हाइट को कंपेयर कर देंगे, ठीक है। तो डेफिनेशन लिखिएगा, the linear magnification, the linear magnification produced by a spherical mirror, मिल गया ना, produced by a spherical mirror. जानबूझ के Spherical Mirror इसलिए लिखाया गया है क्योंकि ये मैग्नीफिकेशन लेंस भी करेगा, तो लेंस के लिए अलग होगा। Spherical mirror is the ratio of the height of image, अब इमेज मतलब इमेज फॉर्म बाय मिरर है, height of mirror ratio of the height, height लिख दो, साइज लिख दो, साइज लिखो, हाइट ना लिखो, size of, uh, image to the size of object, to the size of object. लेकिन एक शर्त है कि दोनों ही प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलर मेजर होना चाहिए, ठीक है। तो लिख दीजिएगा measured perpendicular to the principal axis, measured perpendicular to the principal axis. तो ये है Linear Magnification, ठीक है, denoted by small M, denoted by small M और गिवन बाय एम बराबर क्या हो गया, हाइट लिखें या साइज लिखें, कुछ भी लिखने क्या दिक्कत है। साइज मतलब हाइट ही तो होगा ना, size of image to the size of object. हम फिलहाल इमेज को वाई टू मान लेते हैं, चूँकि हाइट वाई के एक्सिस के अलॉन्ग होती है, एच भी मान सकते हैं, और इसको हम वाई वन मान लेते हैं, ठीक है। तो ये आपका मैग्नीफिकेशन का प्रोसेस है। अब हम इसका फार्मूला प्रूव करने जा रहे हैं कॉनकेव के लिए और कॉन्वेक्स के लिए। इसमें ईमानदारी से हम एक के लिए करेंगे, दूसरे के लिए डायग्राम बना देंगे, अपने आप करेंगे, ठीक है। अब हमने कहा जैसे इमेज बनानी है आपको, तो इमेज बनाने के लिए तीन रेज चाहिए, तो तीन रेज हम वो लेंगे जो हमारे लिए कन्वीनियंट हो, ठीक है, क्योंकि आपको जो गिवन होगा वो डिस्टेंस गिवन रहती है ज़्यादातर, वही किसी भी इमेज किसी भी मिरर से इतने सेंटीमीटर दूर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, यहाँ इमेज बनी, ज़्यादातर दिया रहता है। तो आपको ये जो हाइट है ना, उसको डिस्टेंस के टर्म में कैसे करेंगे, तो इसके लिए फार्मूला निकालेंगे। लिख लीजिए magnification formula, magnification formula, magnification formula किसके लिए हम बात करें, पहले हम कॉनकेव मिरर के बारे में बात करने जा रहे हैं। मिरर लगा, ध्यान रखिएगा कि बहुत जल्दबाजी में कॉनकेव पड़ गए, <laughs> मिरर देखा ही नहीं, पूरा प्रूफ करके आ गए। बाद में जब बाहर निकले तब लोगों ने कहा लेंस था, अरे लेंस था, अरे हम तो, और बनाए कॉन्वेक्स मिरर, नहीं पढ़े कॉनकेव, जल्दी से मिरर पढ़े नहीं, बनाए कॉन्वेक्स लेंस, क्योंकि खुद ही नहीं आता क्या कॉन्वेक्स होता है क्या कॉनकेव होता है। नहीं आते, ये देखिए ये इंपॉर्टेंट नहीं मतलब थोड़ी है क्या आएगा नहीं, कभी कभी अनइम्पॉर्टेंट चीज़ आ जाती है, बहुत ऐसी अनएक्सपेक्टेड आ जाती है। क्या कहोगे कि टीचर ने कहा था आएगा, आता नहीं है तो आ गया, बेकार है उसको, दो कौड़ी का मास्टर, तो मतलब आ भी सकता है, ऐसा थोड़ी है नहीं आ सकता है। देखो ध्यान से, ये हमारा कॉनकेव मिरर है, तो ये पॉलिश्ड है, इसका बल्जिंग आउटर पोर्शन जो होता है बल्जिंग एरिया, ठीक है, और ये आपका प्रिंसिपल एक्सिस है, ये आपका पोल है। यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट रखा है ओ ओ डैश, ठीक है। इमेज बनाने के लिए हमने दो जो है लाइट रे लेनी है, तो हम वो लाइट रे लेंगे जो हमारे लिए कन्वीनियंट हो। एक लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल गिराएंगे, ए डायरेक्शन में कहाँ से होकर जाएगी, हैं, कहाँ से आई है, कहाँ को जाएगी ये लाइट रे, यहाँ से आई है, यहाँ से लाई जाएगी ये लाइट रे। और दूसरा हम क्या करेंगे, देखिए दूसरा हम करेंगे ये कि इसको पोल से गिराएंगे, पोल पे गिराएँगे तो आप जानते हैं जितने एंगल पे गिरेगा उतने एंगल पे इसका रिफ्लेक्शन हो जाएगा, तो इसका रिफ्लेक्शन हो गया, ठीक है। और यहाँ पर इसकी इमेज बन जाएगी आई आई डैश। समझ में आई बात, बन गया। अब आपको देखो दो ट्रायंगल साफ साफ दिख रहे हैं जिसमें ऑब्जेक्ट भी है, ऑब्जेक्ट की दूरी भी है, इमेज भी है, इमेज की दूरी भी है। अगर हम पी ओ ओ डैश देख लें और पी आई आई डैश देख लें तो ये एंगल इस एंगल के इक्वल है और ये एंगल इस एंगल के इक्वल है, तो दोनों सिमिलर दिख रहे हैं और आपको डिस्टेंस भी स-, जो है दिख रही है। तो आप लिखेंगे ट्रायंगल डायग्राम के बारे में लिख लेंगे, ट्रायंगल क्या नाम देखेंगे, P O O dash similar to triangle P I I dash, similar है तो सिमिलरिटी की थ्योरम लगा दो। पहले किसको लिखेंगे, साइज ऑफ इमेज, तो I I dash upon O O dash is equal to P I upon P O. सुनो ध्यान से, आई आई डैश क्या है, इमेज की हाइट, साइज को या हाइट को जो भी को, वाई टू प्लस या माइनस,
सर नीचे का माइनस
ठीक है।
एक तरफ माइनस।
हाँ अच्छा देखिए एक से एक सोचने वाले हैं, बोले यहाँ से देख रहे हैं इमेज, ये इमेज बन रही है, ये खोपड़ी से देखे तो क्यों बात पे जी, उल्टा सोचने में क्या दिक्कत है भाई, हम यहाँ से देख रहे हैं इमेज, इमेज ऐसे ही दिखी जाएगी, यानी माइनस का Y two upon O O dash Y one plus या माइनस, प्लस का Y one is equal to P I image की दूरी प्लस या minus, minus P O plus या माइनस, माइनस, ये माइनस ये माइनस प्लस ये माइनस उधर जाके माइनस हो गया, यानी कि Y two upon Y one is equal to आएगा माइनस वी अपान यू आएगा। अब देखो बढ़िया सी चीज़, एम बराबर क्या हमने बताया, Y two upon Y one, और फॉर्मूला आपने क्या प्रूव किया, माइनस वी अपान यू। सावधान, देखिए आप जब फॉर्मूला लगाओगे एम का तो या तो ये गिवन होगा या तो ये गिवन होगा। सिंह साहब इधर देखो, अगर आप ये फॉर्मूला लगाते हैं, इसको छुपा दीजिए, छुपा दिया तो ये माइनस लिखेंगे, ये माइनस लिखेंगे, एम की वैल्यू क्या आएगी, निगेटिव, माइनस आएगी ना भाई। आप अगर वैल्यू रखोगे न्यूमेरिकल में तो यहाँ रखोगे ना, अगर आपको हाइट दी हुई है इमेज की, हाइट दी हुई है ऑब्जेक्ट की, तो यहाँ रखोगे ना वैल्यू, तो ये निगेटिव रखोगे, ये एम निगेटिव आएगा ना, तो निगेटिव आने का मतलब क्या होता है, ये इन्वर्टेड इमेज बन रही है, ठीक है। अब मान इसको छुपा दीजिए, यहाँ रखिए, यहाँ माइनस पहले से दिया हुआ है, और ये भी माइनस, ये भी माइनस, तो साइन क्या आएगा, माइनस या प्लस, तीन माइनस हो जाएँगे ना, तो फिर माइनस आएगा। तो अल्टीमेटली यहाँ फॉर्मूला रखो चाहे यहाँ रखो, जब वैल्यू रखोगे तो एम निगेटिव आएगा। तो एम निगेटिव आने का मतलब क्या होता है कि जो, अच्छा ये बताओ, इसमें जो इमेज बन रही है उसमें लाइट रे अपने आप जाके कट कर रही, जबरदस्ती काट रहे हो, मतलब लाइट रे अपने आप जा रही है कि आप उसको काट रहे हो? तो अपने आप कट करती हैं तो वहाँ जो इमेज बनती है वो रियली में बन रही है या बना रहे हो? तो ये कैसी इमेज होगी? रियल इमेज। नहीं, इन्वर्टेड अलग की बात हुई जा करके, वो तो इन्वर्टेड एक अलग अलग कंडीशंस पे बनेगी, रियल की बात कर रहे हैं। तो यानी कि मिरर में आप समझ गए कि कॉनकेव में जिस डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट रखा होता है उसी डायरेक्शन में अगर इमेज बनती है तो कैसी होगी? रियल। अगर कोई ऐसी कंडीशन आ जाए कि इमेज उधर बन रही हो तो वर्चुअल। लेंस में उल्टा होता है, लेंस में रियली उधर लाइट जाती है, ठीक है, इसमें उधर रियली नहीं जाती है, ठीक है। हम देख लेते हैं किसी की इमेज बनी हुई है, जैसे देखते हो, देखो, और वो है नहीं वहां पर, वो कहीं और है, उधर से लाइट ऐसे आती है, ऐसे गिर के ऐसे आती है, हम देखा करते हैं ऐसे। वो इमेज कैसी है, वर्चुअल या रियल? उसी वर्चुअल इमेज में आहा टिकट लेकर के पिक्चर देखने जाते हैं। नहीं, वो एक अलग चीज़ है, उस मिरर से मतलब नहीं है। इसे नोट करिए, फिर कॉन्वेक्स का डायग्राम बना देंगे, उसको अपने आप प्रूफ करेंगे। देखिए कॉन्वेक्स के लिए हम डायग्राम बना देते हैं, उसको प्रूफ अपने आप करोगे, बिल्कुल डिटो यही प्रूफ होगा। देखो सावधान, ये है मिस्टर कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है। हम झुके इतने स्टाइल से लगता है बड़ा साफ बनाएंगे, अब बनता वैसे ही है। खैर, ये है आपका प्रिंसिपल एक्सिस, ये लाइट रे गिरी, ये ऑब्जेक्ट है ओ ओ डैश, यहाँ से लाइट रे गिरी जिसका नाम आपने दिया ए, और कहाँ से होकर पास कराओगे इसको, ये रियली जाएगी ना इधर, लगेगा क्या, फोकस से होकर के निकल रही है, ये फोकस से होकर के निकल रही है, ठीक है। अब देखिए दूसरा डायग्राम कैसे बनाएंगे, यहाँ प्रिंसिपल पोल पे इसको डालेंगे, ठीक है, और इसको ऐसे रिफ्लेक्ट कर देंगे। सुनिए ध्यान से, जब ये रिफ्लेक्शन आप देखोगे तो आपको क्या लगेगा, ये यहाँ से निकल रही है, आपको ऐसा लगेगा कि लाइट कहाँ से आ रही है। जब यहाँ आप खड़े होके देखोगे तो आपको क्या लगेगा, ऐसे लाइट आ रही है, तो आपको लगेगा लाइट यहाँ कहीं से आ रही है, है ना, ऐसा लगेगा ना। तो यहाँ पर आपकी इमेज बनेगी आई I dash. Diagram समझ में आ गया? तो अब देखो एक पी ओ ओ डैश दिख रहा और पी आई I dash दिख रहा है, और दोनों को एम निकाल लोगे, इसका हो जाएगा ना डायग्राम। तो इस प्रकार से इस डायग्राम को बना लीजिएगा। ये डायग्राम जानबूझ के बनाया गया जिससे कि आपको ऑब्जेक्ट की हाइट और इमेज की हाइट उसमें आ जाए। अदरवाइज जो, जो और डायग्राम है ना, जो जिसमें हमने लाइट रे सी से पास कराया था, वहाँ पर ट्रायंगल नहीं बनेगा आपको, इसलिए इसको स्पेशली बनाया गया है। नोट करिए इसको, एक नोट लिखिए, और ध्यान से समझिएगा इस फार्मूले को, हम कुछ बताना चाहते हैं। अभी जो एम का फार्मूला आपने लिखा वो किसके किसके टर्म में था? एक तो हाइट के टर्म में था और एक यू और वी के टर्म में था। अब मान लिया फोकल लेंथ बीच में आ गई, तो हम फोकल मतलब फोकल लेंथ आ गई और यू दे दिया, एफ दे दिया, वी दे दिया, तो हम उससे यू निकाल लेंगे। अगर एफ दिया होगा, यू दिया होगा तो वी हम निकाल लेंगे, एफ दिया होगा, वी दिया होगा तो यू निकाल लेंगे। तो निकाल सकते हैं, लेकिन फार्मूला भी इसमें एक है। देखिए हम एक फार्मूला जानते हैं, दोनों मिरर के लिए काम कर रहा है, वी नो दैट। अच्छा वो वाला फार्मूला वही प्रूफ हो गया है ना, minus V upon U, convex का वही प्रूफ होकर आएगा ना। देखिए we know that one upon F is equal to क्या होता है, one upon V plus one upon U. अच्छा एम की वैल्यू क्या होती है, माइनस वी अपान यू. तो जहाँ ये आएगा उसको हम क्या लिखेंगे, एम लिखेंगे। तो आप इसको एक बार यू से मल्टीप्लाई कर दो, multiplying equation one by U, U से करिए क्या आएगा, U upon F is equal to U upon V plus one आएगा। यू अपान वी को क्या लिखोगे, वहाँ से पैसे पकड़ो जरा, यू अपान वी की वैल्यू क्या आएगी, माइनस एम। कौन बोल रहा है, अरे उधर माइनस वन बाई एम आएगा। बोले वन बाई हमने मन में बोल लिया था, बोले अश्वत्थामा मारा गया किंतु हाथी, सुना है ना कहानी, तो हाँ <laughs> अपना मन में बोल लिया। तो U upon F is equal to, इसको क्या लिखेंगे, minus one upon M plus one. अब आपको एम चाहिए ना, निकालो मैथमेटिकली, इसको इधर ले आओ, तो माइनस ये आएगा one upon M is equal to one minus U upon F, तो जाएगा one upon F is equal to F minus U upon F. तो एम की वैल्यू क्या आएगी, एफ अपान एफ अपान फू, एफ माइनस यू फू, ये फॉर्मूला एक बन गया फू वाला, ठीक है। अभी मल्टीप्लाई किससे किया था, यू से, अब दोबारा करिए वी से, मल्टीप्लाइंग इक्वेशन वन बाई वी करते हैं, वी से मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, ये, ये हो जाएगा V upon F is equal to one plus V upon U. V upon U की वैल्यू माइनस एम, तो आएगा V upon F is equal to one minus M.
एम को इधर ले आओ तो M is equal to one minus V upon F. तो यहाँ से एम की वैल्यू क्या आएगी, F minus V upon F. So M का फार्मूला देखिए, एक तो Y two upon Y one है, एक माइनस वी अपान यू है, एक आपका F minus V upon F है, एक आपका एफ अपान फू है। नहीं, याद करने के लिए एफ माइनस यू है, फू फूफाना याद कर लेना। तो ये आपका मिरर की इतसी होगा, अतसी महाभारत कथा, ठीक है।